हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज का ट्रिक है कि आप अपने सैमसंग डिवाइस को हैंग होने से कैसे बचाएं। चाहे आपके पास पुराना डिवाइस हो, चाहे आपके पास नया डिवाइस हो, चाहे सस्ता डिवाइस हो, चाहे महंगा डिवाइस हो, जो भी डिवाइस सैमसंग का होना चाहिए। तो ट्रिक है, एक सीक्रेट कोड है, उसको डालने के बाद आपका डिवाइस कभी भी हैंग नहीं होगा। 101% वर्किंग ट्रिक है ये, ज़रूर ट्राई करना। और आपको मैं यहाँ पे दो सीक्रेट कोड दिखाऊंगा। जो पहला है वो है आपके हैंगिंग प्रॉब्लम को लेके, और दूसरा है वो आपको वीडियो में पता चल जाएगा, तो वीडियो ध्यान से देखना है एंड तक, ठीक है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले आज की वीडियो में लाइक का एम रखते हैं, कितना रखते हैं? चलो 500 लाइक का एम रखते हैं, ज़्यादा नहीं रखते हैं। 500 लाइक तो आप देख कर सकते हो यार, 500 लाइक का एम रखते हैं। तो देखते हैं कि आप कितने लाइक मुझे करते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कोड कौन सा है? पहला कोड मैं आपको यहाँ पे डायल करके यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो पहला कोड कौन सा है? स्टार हैश स्टार, तो कोड याद कर लीजिए यहाँ पे, star hash one two five eight zero star three six nine. तो उसके बाद आपने हैश दबाना है, ठीक है। तो ये कोड कौन सा है, आप यहाँ पे क्लिक करता है, मैजिकल कोड है। चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। चलिए क्लिक करते ही यहाँ पे आपको बहुत सारा यहाँ पे टंटा शंटा आ गया है, बहुत चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। आपके सॉफ्टवेयर वर्जन यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका सॉफ्टवेयर वर्जन कौन सा है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि आपका मैन्युफैक्चर डेट भी यहाँ पे आ चुकी है, मतलब कि आपका डिवाइस कब बना था, कब बना, कौन सी सन में बना था, यहाँ पे वो आ चुका है। तो आप कोई सेकंड हैंड डिवाइस खरीदते हैं ना, खरीदते हैं तो आप वो बोलता कि नहीं भाई अभी मुझे इस फ़ोन को लिए हुए 2 महीने हुए, 4 महीने हुए, लेकिन आप चेक कर सकते हैं इस कोड को डाल के कि उस बंदे ने ये फ़ोन लिया था, मतलब फ़ैन मैन्युफैक्चर कब हुआ था, मैन्युफैक्चर होने के बाद 1 महीने बाद जो है लिया था या 2 महीने बाद लिया था, वो आप यहाँ पे पता लगा सकते हैं। मान लो कि अगला बंदा बोल रहा है कि नहीं मैंने ये वाला डिवाइस, जैसे कि ये डिवाइस है सैमसंग गैलेक्सी एस टेन, ये मैंने 2019 में लिया था, ठीक है। तो अगर मैं किसी को बोलूँगा तो इस फ़ोन की कंडीशन बिल्कुल ओके है, मैं बोलूँगा नहीं यार पिछले साल लिया था अभी मैंने, लेकिन अगर वो, अ, स्मार्ट होगा मेरी तरह, आपकी तरह, वो कोड डालेगा ना तो उसको पता चल जाएगा कि भाई ये डिवाइस पुराना है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो आर एफ कॉल 2019 चौथा महीना और 3 तारीख, मतलब कि जनवरी फरवरी अप्रैल 2019 अप्रैल, अप्रैल में 3 तारीख को ये डिवाइस जो है मैन्युफैक्चर होके मार्केट में आया था। तो अब मैं झूठ नहीं बोल सकता कि भाई ये 2019 में मैन्युफैक्चर हुआ है डिवाइस, तो आप इसे 2020 में ले रहे हैं, इतना पुराना डिवाइस, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी मैन्युफैक्चर डेट यहाँ पे आ जाती है, तो इससे पता चलेगा कि आपका डिवाइस कब बना था, ठीक है। मैन्युफैक्चर डेट यहाँ पे पता लगा सकते हैं इस कोड को डालने के बाद। उसके बाद अब यहाँ पे हम बात करते हैं आपके डिवाइस को हैंग होने से कैसे बताएं, वो कोड कौन सा है, वो कोड यहाँ पे आप डालते हैं। तो दोस्तों कोड बहुत ही मज़ेदार है। यहाँ पे एक ट्रिक और है, आप अपनी बैटरी स्टेटस को भी रीसेट कर सकते हैं इस कोड से, ठीक है। चलिए कोड यहाँ पे डायल करते हैं, स्टार हैश, ठीक है, nine nine zero zero hash, ठीक है। तो डालते ही आपका इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे सम, सोच समझ के भाई साहब क्लिक करना, तो ध्यान से गलती मत करना, गलती कर दी तो आपके डिवाइस में प्रॉब्लम आ सकता है। वैसे तो आता नहीं है, लेकिन किस्मत खराब होगी ना तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो आपने यहाँ पे सोच समझ के करना है कुछ। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है, डिलीट डम स्टेट लोकेट, इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है, डिलीट सक्सेस। इससे आपके डिवाइस में जितना भी एक्स्ट्रा कचरा पड़ा हुआ था आपकी सिस्टम फाइल्स में, वो सभी यहाँ पे डिलीट हो चुका है। उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे आपको एक और चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी, वो कौन सी, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। बैटरी स्टेटस रीसेट, कितने परसेंट बैटरी मेरी, सिक्स ट्वेंटी सिक्स परसेंट। चलिए बैटरी सेट करते हैं यहाँ पे, मतलब कि मेरा स्टेट, मेरी बैटरी बिल्कुल ओके है, कोई भी मेरी बैटरी में प्रॉब्लम नहीं है, 26% ही है अभी, ठीक है। तो अगर आपके डिवाइस में अगर कई बार क्या होता है, आप चार्ज करते हैं 100%, जैसे कि यहाँ पे क्लिक करेंगे तो 80% होती है, मतलब कि एक्चुअल चार्जिंग आपकी 80% है। तो यहाँ पे आप बैटरी स्टेटस जान सकते हैं। तो ये थे कुछ दो कोड्स जो आप सैमसंग के जो मैं आपको बताना चाहता था। तो आपको कैसा लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।